अस्सलाम वालेकुम। टॉप फाइव MDCAT टॉपिक्स जो आपके संडे के टेस्ट में UHS, Dow university, ETEA, BMC, Shaheed Zulfikar Ali Bhutto test में आ सकते हैं। ये ऐसे पांच क्वेश्चन हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन उससे पहले NMDCAT की ई बुक जिसमें आपके टेस्ट के Guess Papers और मॉडल पेपर्स ऐड किए गए हैं, अगर आप इन Guess Papers से तैयारी करते हैं तो ये काफ़ी हैं आपके लिए MDCAT में 180 प्लस हासिल करने के लिए, क्योंकि इससे आपकी एक गो थ्रू रिवीजन हो जाएगी, Guess Paper आपको मिल जाएंगे और मॉडल पेपर्स भी आपको मिल जाएंगे। तो लाजमी इन बुक से, इन नोट्स से तैयारी करें। अभी इन नोट्स को अपने WhatsApp पे हासिल करने के लिए zero three one zero double four six eight six three one पे राब्ता करें। अच्छा, इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट आपको बताता चलूँ। पहला क्वेश्चन जो है वो ये है कि वेपर प्रेशर जो है वो किन चीज़ों पे डिपेंड करता है और किस पे डिपेंड नहीं करता। MDCAT में तकरीबन 10 टू 15 टाइम पिछले 10 सालों में ये क्वेश्चन आ चुका है। तो जिस पे वेपर प्रेशर डिपेंड करता है वो मैं आपको बता देता हूँ। वेपर प्रेशर जो है वो डिपेंड करता है नेचर ऑफ लिक्विड पे, size of the molecule, intramolecular forces और टेम्परेचर के ऊपर। और जिन पे वेपर प्रेशर डिपेंड नहीं करता वो है अमाउंट ऑफ लिक्विड, यानी कि आपने कंटेनर में कितना लिक्विड डाला हुआ है, और ना ही कंटेनर की वॉल्यूम पर और सरफेस एरिया पर। इन तीन चीज़ों पे डिपेंड नहीं करता और चार चीज़ों पे डिपेंड करता है, वो राइट साइड पर मेंशन्ड है। उसके बाद बॉन्ड एनर्जी और बॉन्ड लेंथ से हर साल MDCAT में क्वेश्चन आता है। बॉन्ड एनर्जी वो एनर्जी है जो हमें चाहिए होती है बॉन्ड को तोड़ने के लिए। तीन चीज़ों के ऊपर ये डिपेंड करती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के ऊपर, साइज ऑफ the atom के ऊपर और बॉन्ड लेंथ के ऊपर। जितनी ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है, जितनी ज़्यादा साइज ऑफ एटम होता है और जितना ज़्यादा बॉन्ड लेंथ होता है, उतनी ही ज़्यादा रिएक्टिविटी होती है, और जितनी ज़्यादा रिएक्टिविटी होगी तो बॉन्ड एनर्जी कम होगी। तो बॉन्ड एनर्जी का इन तीनों के साथ इनवर्स रिलेशन है, लेकिन इन तीनों का रिएक्टिविटी के साथ डायरेक्ट रिलेशन है। ये रिलेशन टाइप क्वेश्चन MDCAT में from the bond energy topics काफ़ी हद तक आ सकते हैं, तो आपने इनको अच्छी तरह गो थ्रू करना है और प्रिपेयर करना है। अगर आप ये MDCAT के ये जो Guess Papers हैं इनको ही सिर्फ गो थ्रू कर लेंगे तो काफ़ी है आपके आराम से 180 प्लस MDCAT में UHS, ETEA, Dow में आ सकते हैं। उसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है अल, अल्केन की प्रिपरेशन से। अल्केन को बनाने का एक प्रोसेस है क्लेमेंसन और वोल्फ किश्नर। क्लेमेंसन में आपने ये बात याद करनी है कि क्लेमेंसन के अंदर कीटोन की मदद के थ्रू अल्केन बनाया गया था और वोल्फ किश्नर में एल्डिहाइड की मदद के थ्रू अल्केन्स को बनाया गया था। फिर कंजर्वेटिव फील्ड से हर साल क्वेश्चन आता है। कंजर्वेटिव फील्ड ऐसी फील्ड होती है जो वर्क के ऊपर डिपेंड नहीं करती और उसमें टोटल वर्क हमेशा हमारे पास जीरो होता है, यानी कि पाथ के ऊपर डिपेंड नहीं करती और वर्क हमारे पास जीरो होता है। MDCAT में क्वेश्चन आता है कि कौन सी फील्ड कंजर्वेटिव और कौन सी नहीं है, तो इलेक्ट्रिकल, ग्रेविटेशनल और मैग्नेटिक ये तीनों कंजर्वेटिव हैं, और जो नॉन कंजर्वेटिव है वो टेंशन इन अ स्ट्रिंग है, फोर्स ऑफ अ मोटर है और प्रोपल्शन स्ट्रिंग है, ठीक है। और तीन किस्म के हमारे पास सर्किट्स होते हैं।
वो ओपन सर्किट, क्लोज सर्किट और शॉर्ट सर्किट। ओपन सर्किट ये होता है कि करंट फ्लो कर रहा है, क्लोज में भी फ्लो, ओपन में करंट फ्लो नहीं कर रहा है, क्लोज में करता है। और शॉर्ट में ये होता है कि रेजिस्टेंस जो सी होती है वो जीरो होती है और करंट इन्फिनाइट होता है।